तो बहुत सारे लोग हैं जो विदेशों में आते हैं जॉब करने के लिए, स्टडी करने के लिए। तो इंडिया में बैठे वाले लोगों को लगता है कि उनकी लाइफ बहुत ही अच्छी है, बहुत ही इंजॉय कर रहे हैं वो, बहुत हैपनिंग है उनकी लाइफ, पर रियलिटी ये नहीं है। Hello friends, welcome to my channel Chandni in Europe. मेरा नाम चांदनी है और मैं आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आई हूँ, dark reality of living in abroad. इसी टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं। इंडिया में ना एक और मिथ फैली हुई है कि जो विदेशों में लोग रहते हैं वो बहुत ही पैसा छाप रहे हैं, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे जिस जिस तरह से इनकम होती है उसी तरीके से यहाँ के खर्चे भी बंध जाते हैं। अगर तो आप फैमिली के साथ रह रहे हैं तो आपको सेविंग करना भी मुश्किल हो जाता है। तो लोग इंस्टाग्राम और फेसबुक पे पोस्ट वगैरह देखते हैं ना तो बहुत अट्रैक्ट होते हैं, उन्हें लगता है कि यहाँ पे जो है कि लोगों की लाइफ बहुत अच्छी है, बहुत इंजॉय कर रहे हैं वो यहाँ पे। तो पर ऐसा कुछ भी नहीं होता है। लोग इंस्टाग्राम और फेसबुक पे अपने बेस्ट मोमेंट वगैरह डालते हैं, पर बहुत कुछ यहाँ पे डार्क है, तो बहुत कुछ है जो कि लोगों को यहाँ पे फेस करना पड़ता है, तब वो यहाँ पे रह पाते हैं। तो आपको यहाँ पे रहने के लिए जो है कि मेंटली और फिजिकली स्ट्रगल करना पड़ेगा, जो कि मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। सब कोई आपको ये डार्क रियलिटी यहाँ की नहीं बताएगा, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और साथ में आपको मैं ये भी बताऊंगी कि फिर क्या रीज़न है जो कि हम यहाँ पे रह रहे हैं। पहले जब आप यहाँ पे आते हैं तो आपको लेबर और काम करने वाले की आदत नहीं होती है। तो इंडिया में क्या होता है ना कि आपको साफ़ सफाई करने वाली, बर्तन धोने वाली मेड मिल जाती है और खाना बनाने के लिए कुक वगैरह भी मिल जाते हैं, पर यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे आने के बाद आपको सब कुछ भूल जाना है, सारे काम आपको खुद ही करने पड़ेंगे, चाहे आपको अच्छा लगे या ना अच्छा लगे, कैसा भी फील कर रहे हो, बट आपको सारा काम करना ही पड़ेगा। तो आपको फिजिकली जो है कि इसके लिए फिट रहना पड़ेगा। खाना भी आपको खुद ही बनाना पड़ेगा, बर्तन भी खुद ही धोने पड़ेंगे, साफ सफाई भी आपको खुद ही करना पड़ेगा। जो लेबर है ना बहुत एक्सपेंसिव है, कभी कभार तो आप उन्हें बुला सकते हैं, बट डेली बेस पे आप उन्हें नहीं बुला सकते हैं। यहाँ पर मेन स्ट्रगल आपको ये करना पड़ेगा, ये जो है कि आपको मेंटली और फिजिकली प्रिपेयर होकर आना पड़ेगा। साथ साथ जो आपके इलेक्ट्रिशियन, प्लम्बर और कारपेंटर भी खुद ही बनना पड़ेगा। बहुत इमरजेंसी हुई आपसे नहीं हो रहा है तो आप जो है कि बुला सकते हैं और वहाँ पे आपको खर्चा भी करना पड़ेगा। स्टार्टिंग में हम यहाँ पे आए थे ना तो हमें भी प्रॉब्लम हुई थी। तो इंडिया में तो हमने कभी प्लम्बिंग का काम नहीं किया, कभी इलेक्ट्रिशियन का काम किया नहीं। हम उसके लिए जो है कि कॉल कर देते थे, वो तुरंत आ जाते थे और उन्हें ज़्यादा पे भी नहीं करना पड़ता था। लेकिन यहाँ पे क्या है ना कि ये सब काम जो है कि आपको खुद ही करना पड़ेगा, आपको थोड़ा बहुत ये काम आना चाहिए। यहाँ पे जो है कि वन टाइम कोई इलेक्ट्रिशियन या प्लम्बर वाला विजिट करता है तो वो कुछ टू हंड्रेड जुलॉटी से लेकर टू फिफ्टी जुलॉटी तक चार्ज कर लेता है। तो यहाँ पे जो लेबर है बहुत कॉस्टली है। यहाँ रहने के लिए जो है कि आपको सारे काम ये जो सीखने पड़ेंगे, तो थोड़े बहुत ये सारे काम आपको आने चाहिए। तो नेक्स्ट स्ट्रगल है कि जब आप नए नए यहाँ पे आते हैं तो आपका कोई फ्रेंड वगैरह तो होता नहीं है, तो वहाँ पे आप जो है कि लोनली फील करते हैं। तो आपको फ्रेंड बनाने के लिए जो है कि थोड़ा स्ट्रगल करना पड़ता है। अगर तो आपके यहाँ पे किसी ग्रुप वगैरह को जानते हैं या यहाँ पे थोड़े बहुत फ्रेंड हैं या फिर कोई ऐसी कंपनी ज्वाइन किया है जहाँ पे आप जो लोगों को आप जानते हैं, नॉन है, तब तो ठीक है। नहीं तो अगर आप यहाँ पे नए नए हैं तो आपको जो है कि फ्रेंड बनाने के लिए थोड़ा एफर्ट डालना पड़ेगा। तो अगर तो आप लकी हुए तो आपको यहाँ पे फ्रेंड मिल जाएगा, अगर आप अनलकी हुए तो आपके साथ एक्सपेरिमेंट्स वगैरह भी होगा, क्योंकि फ्रेंडशिप ऐसी चीज़ होती है ना जिसमें रहते रहते ही लोगों को आप समझ पाते हैं, उनको ट्रस्ट कर पाते। तो एक समय के बाद ही आप जान पाते हैं कि एक्चुअल इंसान कैसा है, फिर आपकी फ्रेंडशिप जो है कि गहरी होती है, क्योंकि आप जो है कि अपनी फैमिली से दूर रहते हैं तो आप सोचते हैं कि कोई ऐसा अच्छा दोस्त बन जाए जिस पे आप ट्रस्ट कर पाएँ और अपनी बातें जो है उनसे शेयर कर पाएँ। तो आपको यहाँ पे डेफिनेटली है कि फ्रेंडशिप के लिए स्ट्रगल करना पड़ेगा। तो नेक्स्ट पॉइंट है फूड। तो अगर तो आप इंडिया से आ रहे हैं तो फूडी तो होंगे ही, यहाँ पे हर स्टेप पे इंडियन फूड मिल रहा है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इंडिया में तो फूड की बहुत वैरायटी है, हर सौ मीटर पे आपको इंडियन फूड मिल जाता है, स्ट्रीट फूड मिल जाता है। तो मैं भी बहुत फूडी हूँ, तो इंडिया में तो मैं हर इवनिंग में कुछ ना कुछ खाने निकल जाती थी, कभी चाट खा रही हूँ, कभी पकौड़े खा रही हूँ, <laughs> कभी मैं गोलगप्पे खा रही हूँ। तो पर यहाँ पे ये सारी चीज़ें एक टाइम के बाद आप जो है कि मिस करने वाले हैं, तो डेफिनेटली थोड़ा सा यहाँ पे हमको फील होता है। तो नेक्स्ट स्ट्रगल है आपका लैंग्वेज बैरियर। तो यूरोप में बहुत सारी ऐसी कंट्री है जहाँ पे उनकी अपनी अलग लैंग्वेज है। अगर तो आप ऐसी किसी कंट्री में रहते हैं जहाँ पे उनकी लैंग्वेज इंग्लिश के अलावा डिफरेंट लैंग्वेज जो है कि ऑफिशियल लैंग्वेज है, तो वहाँ पे आपको थोड़ा स्ट्रगल करना पड़ेगा, क्योंकि आप जब नए नए आते हैं तो आपको वो भाषा आती तो है नहीं, तो वहाँ पे रह के ही आप धीरे धीरे सीखते हैं। तो जब आप किसी पब्लिक प्लेस पे जाते हैं या फिर किसी ट्रांसपोर्ट में जा रहे हैं या इवन किसी शॉपिंग करने कहीं जा रहे हैं, तो वहाँ पे जब वो कुछ बोलते हैं तो वो सारी चीज़ें जो है कि ऊपर से निकल जाती हैं, आपको समझ में नहीं आती हैं। तो हम लोग poland में रहते हैं तो यहाँ पे ऑफिशियल लैंग्वेज जो है कि पॉलिश है। तो जब भी हम लोग नए नए आए थे तो जब अभी भी अभी भी हमारे साथ होता है, जब भी वो लोग कुछ बोलते हैं तो हमारे ऊपर से निकल जाता है, क्योंकि हमें समझ तो आता नहीं है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं कि ट्रांसलेट करके उनसे जो है कि कम्युनिकेट करने की कोशिश करते हैं। धीरे धीरे ही आप जो है कि ये लैंग्वेज सीख पाते हैं। तो ये भी जो है कि लैंग्वेज बैरियर भी एक आपके लिए मेंटली स्ट्रगल यहाँ पे रहने वाला है। नेक्स्ट है होम सिकनेस। तो यहाँ पे आपको रहते हुए डेफिनेटली होम सिकनेस होगा, क्योंकि जब आप स्टार्टिंग में आप यहाँ आते हैं ना तो आपको बहुत अच्छा लगता है, यहाँ पे घूमते हैं वहाँ घूमते हैं तो बहुत मज़ा आता है, उस समय आपको नहीं फील होगा। लेकिन एक समय के बाद आपको जो है कि आपकी फैमिली की बहुत याद आएगी, मम्मी पापा की बहुत याद आएगी। खासकर उस समय जब आप बीमार रहते हैं या लो फील करते हैं तब आपको बहुत याद आती है अपनी फैमिली की, कि मम्मी होती तो ऐसे करती <laughs> हैं, तो पापा होते तो ऐसे करते, तो वो उस समय आपको बहुत ज़्यादा आप मिस करने वाले हैं फैमिली को। और जब कोई फेस्टिवल आने वाला होता है ना, जैसे दिवाली, दशहरा, होली, ये सब आता है, तो फिर उस समय और ज़्यादा याद आती है, क्योंकि इंडिया में रहते हैं तो हम अपनी फैमिली के साथ कितने अच्छे से इंजॉय करते हैं, बट यहाँ पे ऐसा आप फील नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे भी सेलिब्रेट करते हैं लेकिन वो फील नहीं आता है, तो और डेफिनेटली आप उनको मिस करने वाले हैं। जब कोई जो है कि फैमिली में फंक्शंस वगैरह होते हैं ना, तो किसी की शादी हो गई, किसी की इंगेजमेंट हो रही है, कभी कुछ हो रहा है, कभी कुछ हो रहा है, तो वो सारी चीज़ें आप अटेंड नहीं कर पाते हैं। तो वो लोग आपको जो है कि पिक्चर्स वगैरह भेजते हैं, तो आप उन्हें देखते हैं, तो आप उस समय भी बहुत ज़्यादा मिस करते हैं कि काश हम भी <laughs> मतलब जो है कि इंजॉय कर पाते। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे रहने वाली हैं। आप डेफिनेटली जो है कि अपने घर को बहुत ज़्यादा मिस करने वाले हैं यहाँ पे। नेक्स्ट है यहाँ पे अपने बच्चों का टेक केयर आपको खुद ही करना पड़ेगा। तो इंडिया में क्या होता है ना कि वहाँ पे दादा हैं, दादी हैं, नाना नानी हैं, बहुत सारे रिलेटिव्स होते हैं, वहाँ पे अपने बच्चों को छोड़ सकते हैं, बट यहाँ पे ऐसा नहीं है। दोस्तों के पास आप कभी-कभी छोड़ सकते हैं, और ज़्यादा इमरजेंसी हुई तो आप अपने यहाँ पे भी किसी के पास छोड़ सकते हैं, बट हमेशा नहीं छोड़ सकते हैं। यहाँ पे अपने बच्चों का टेक केयर आपको खुद ही करना पड़ेगा, चाहे आप बीमार हुए तब भी, आपको अपने बच्चे का देखभाल करना है, उनके लिए कुक करना है, खाना बनाना है और घर की साफ़ सफाई करनी है, तो सब कुछ आपको खुद ही करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको जो है कि मेंटली और फिज़िकली दोनों तरीके से जो है कि आपको स्ट्रगल करना पड़ता है। तो इसे आप डिनाई भी नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे कोई भी नहीं है जो आपकी हेल्प कर सके। तो इंडिया के बाहर अगर आपको रहना है तो ये सारी चीज़ें आपको फेस करनी ही पड़ेगी। तो एक चीज़ और भी है जो यहाँ पे फील करेंगे कि बच्चे जो है कि थोड़ा लेट यहाँ पे सीखते हैं। इंडिया में क्या होता है कि हमारे में बहुत सारे क्राउड होता है, जैसे नाना नानी दादा दादी, बहुत सारे लोग होते हैं, हमारे रिलेटिव्स होते हैं बहुत आसपास, जिनके सर्कल में रह के आप बच्चा जो है कि जल्दी सीख सीखता है चीज़ें, जल्दी कैच करती है चीज़ें। तो यहाँ रह के आपको डेफिनेटली फील होगा कि फैमिली कितना मैटर करता है यहाँ पे। नेक्स्ट स्ट्रगल है जब आप यहाँ पे आते हैं और किसी ठंडी जगह पे रहते हैं, जैसे कि हम poland में रहते हैं तो यहाँ पे विंटर जो है कि सिक्स से सेवन मंथ कंटिन्यूसली रहती है और यहाँ पे जो है कि शाम जो है कि पौने चार बजे हो जाता है और जो मॉर्निंग होती है बहुत लेट होती है। यहाँ पे तो कई दिनों तक तो सूरज भी देखने को नहीं मिलता है। तो ये जो वेदर होता है ना विंटर का, यहाँ पे बहुत ही डिप्रेसिव वेदर होता है। तो यहाँ पे आप रहते हुए विंटर डिप्रेशन भी फील करने वाले हैं। तो साथ में ना आप शॉपिंग स्ट्रगल भी करने वाले हैं। यहाँ पे जो है तो ये शॉप्स वगैरह आठ सवा आठ बजे से बंद होना स्टार्ट हो जाती है poland में और नौ सवा नौ बजे तक तो ऑलमोस्ट बंद भी जाती है। इंडिया में क्या होता है कि शॉप्स लेट नाइट तक खुली रहती है, तो हम लोग शॉपिंग करते हैं, खाते हैं, पीते हैं, घूमते फिरते हैं बहुत <laughs> लेट नाइट तक। और फेस्टिवल के टाइम पे तो पूरी रात शॉप्स खुली रहती हैं कई जगह, तो बहुत मज़े करते हैं लोग, शॉपिंग करते हैं पूरी पूरी रात। बट यहाँ पे ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे जब समर आता है तो बहुत लंबा दिन हो जाता है, पौने नौ बजे के अराउंड में जो है कि सूरज ढलता है। तो हम कभी लेट हो जाते हैं शॉपिंग करने के लिए, तो हम जब जैसे जाते हैं शॉपिंग करने के लिए <laughs> वैसे ही शॉप्स वगैरह बंद होने लग जाती हैं। तो यहाँ पे ये भी थोड़ा सा हमें देखने को मिलता है। तो आपको लग रहा होगा कि जब यहाँ पे इतना मेंटली और फिजिकली हमें स्ट्रगल करना पड़ रहा है, इतना कुछ सेक्रीफाइसेस करने पड़ रहे हैं, तो फिर यहाँ पे हम क्यों हैं, तो क्यों रह रहे हैं हम यहाँ पे इतना जब स्ट्रगल करना पड़ रहा है। तो, तो कुछ पॉजिटिव चीज़ें भी हैं यहाँ जिसके कारण हम बाहर आते हैं और यहाँ पे रहते हैं। फर्स्ट रीज़न है फाइनेंशियल बेनिफिट। तो आप लोगों को पता ही होगा कि यहाँ पे फाइनेंशियल बेनिफिट होते हैं, जिसके कारण जो लोग यहाँ पे जॉब करने आते हैं, यहाँ रहते हैं, अपनी फैमिली से दूर, अपने कंट्री से दूर यहाँ लोग रहते हैं। तो फर्स्ट रीज़न जो है कि फाइनेंशियल बेनिफिट ही है विदेशों में रहने का। तो सेकंड रीज़न है वर्क लाइफ बैलेंस। तो यहाँ पे क्या है कि वर्क लाइफ बहुत अच्छा है, तो आप अपने जो है कि पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ को सेपरेट रख के बहुत अच्छे से मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पे किसी भी चीज़ के लिए आपको स्ट्रेस और बर्डन नहीं होता है, यहाँ पे किसी चीज़ के लिए आपको परेशानी नहीं होती है, तो आप जो है कि अच्छे से मैनेज कर लेते हैं। तो नेक्स्ट है फ्रीडम। तो यहाँ पे बहुत फ्रीडम रहता है, कुछ भी खाओ पियो पहनो, कैसे भी रहो, कहीं भी जाओ, कहीं भी घूमो फिरो, कोई भी आपको रोक टोक करने वाला नहीं है, कोई भी ताका झाकी करने वाला नहीं है, आपकी लाइफ में कोई भी इंटरफेयर नहीं करने वाला है। आप क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, कैसे रह रहे हैं, आ, क्या बातें कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, वो आपको कोई भी आपकी लाइफ में इंटरफेयर नहीं करता है। यहाँ पे बिल्कुल फ्री हो कुछ भी खाने पीने के लिए, पहनने के लिए, घूमने फिरने के लिए। तो यहाँ पे ये, ये जो फ्रीडम है बहुत रहता है। साथ साथ जो कि आपको इन्वायरमेंट बहुत अच्छा मिलता है यहाँ रहने के लिए, यहाँ का पानी बहुत अच्छा है, आप टैप वाटर भी यहाँ का पी सकते हो और यहाँ का एयर बहुत अच्छा है, बहुत क्लीन है। और व्रोस्लो का तो व्रोस्लो का तो एयर इंडेक्स जो है कि वर्ल्ड में टेन नंबर पे रिकॉर्ड किया गया है विंटर में, और क्रैको का तो फर्स्ट नंबर पे रिकॉर्ड किया गया है विंटर में। तो यहाँ पे काफ़ी एयर जो है कि शुद्ध और क्लीन, मतलब शुद्ध और स्वच्छ जो होता है ना, शुद्ध और स्वच्छ है, जो कि हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। ये भी एक रीज़न है यहाँ पे रहने का। और एक चीज़, यहाँ पे जो भी चीज़ें खाने पीने के लिए मिलती हैं वो बहुत ही प्योर और क्वालिटी वाइज होती हैं, तो ये भी एक रीज़न है यहाँ पे रहने का। एक और बात यहाँ पे जो है कि ह्यूमन लाइफ को काफ़ी ज़्यादा वैल्यू किया जाता है, क्योंकि यहाँ पे पॉपुलेशन बहुत कम है। अगर इंडिया से कंपेयर किया जाए तो इंडिया में पॉपुलेशन ज़्यादा है, यहाँ पे कम है। जहाँ पे भी पॉपुलेशन कम होगी वहाँ पे डेफिनेटली ह्यूमन लाइफ को काफ़ी ज़्यादा वैल्यू की जाएगी। नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है रिस्पेक्ट टू एवरीवन। तो यहाँ पे जो है कि लोग एक दूसरे की इक्वल रिस्पेक्ट करते हैं, चाहे वो किसी भी फील्ड में काम करता हो, यहाँ पे किसी को भी नीचा नहीं दिखाया जाता है, चाहे वो सफाई कर्मचारी हो, चाहे स्मॉल वर्कर हो या फिर किसी बड़ी पोस्ट पे काम करने वाला क्यों ना हो, वो सब एक दूसरे को जो है कि इक्वली रिस्पेक्ट करते हैं, उनके काम को इक्वल रिस्पेक्ट करते हैं। ये भी एक रीज़न है यहाँ विदेशों में रहने का। तो नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ की गवर्नमेंट जो है कि छोटे बच्चों के लिए बहुत सारी फैसिलिटीज़ वगैरह देती है, मदर्स के लिए भी बहुत सारी फैसिलिटीज़ वगैरह देती है ताकि वो छोटे बच्चों की टेक केयर अच्छे से कर सकें। हम इंडियंस जो विदेशों में रहते हैं उनके डार्क ट्रूथ मैंने कुछ आपके साथ शेयर किया है कि हमें कितना मेंटली और फिजिकली यहाँ पे स्ट्रगल करना पड़ता है, और कुछ पॉजिटिव भी बातें बताई हैं कि आखिर में हम यहाँ पे क्यों रह रहे हैं। तो ये वीडियो आपको अच्छा लगा और अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को। मिलते हैं ऐसे नए और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Till then bye bye.